जयपुर से मुंबई जा रही सेंट्रल एक्सप्रेस में फायरिंग की घटना सामने आई है।
इसमें आरपीएफ के जवान ने एक एएसआई समेत चार लोगों पर फायरिंग की। इसमें उनकी मौत हो गई। जानकारी मिल रही है कि ये फायरिंग मीरा रोड और दहीसर के बीच हुई, लेकिन गोलीबारी के पीछे का मकसद अभी तक स्पष्ट नहीं हो सका है। जैसे ही एक्सप्रेस मुंबई सेंट्रल पहुंची, उस डिब्बे को सील कर दिया गया और पंचनामा भी किया गया। जानकारी सामने आ रही है कि लोहमार्ग पुलिस अपनी मदद के लिए घटना की पूरी जांच आरपीएफ पुलिस से कराएगी। INBCN news के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।